दोस्तों, आज की डेट में जब भी कोई मिडिल क्लास फैमिली का बंदा या फिर एक सेंसिबल बंदा एक गाड़ी लेने की सोचता है, वो सबसे पहले सोचता है कि मेरे को एक इकोनॉमिकल गाड़ी चाहिए, यानी कि एक ऐसी गाड़ी जो कि मेरी जेब पर भारी ना पड़े और मैं काफ़ी आराम से उसको चला पाऊँ, मुझे बहुत ज़्यादा उसके फ्यूल एक्सपेंसेस ना झेलने पड़े। अब जब ऐसी गाड़ियों की बात होती है तो यहाँ पर हर कोई सबसे पहले सीएनजी गाड़ी लेना चाहता है, क्योंकि ये आपके बजट में भी आ जाती है, इको फ्रेंडली भी होती है और अब सीएनजी की अवेलेबिलिटी भी हर जगह होने लगी है। लेकिन अभी अभी एक बुरी खबर आई है दिल्ली एनसीआर में रहने वालों के लिए कि cng ने दोबारा से अपने प्राइसेस जो है वो हाई किए हैं। cng से मेरा मतलब है यहाँ पर जो आईजीएल की cng आपको देखने को मिलती है, इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड की, उन्होंने अभी अभी अपने प्राइसेस को हाई किया है एक रुपए पर केजी से। ये जो चेंजेस हुए हैं ये आपके थर्सडे मॉर्निंग से हुए हैं और अगर हम बात करें थर्सडे की तो ये आपका बैठ जाता है तेईस नवंबर से। तो यहाँ पर आपको एक रुपया ज्यादा देना पड़ेगा। पहले का जो price था वो seventy four point five nine rupees था, जो कि अब बढ़कर seventy five point five nine rupees हो गया है। अक्रॉस दिल्ली एनसीआर जो है ये चेंजेस आपको देखने को मिले हैं। और अगर हम बात करें ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, हापुड़ की, तो वहां पर आपके cng के जो प्राइसेस थे वो अस्सी रुपए बीस पैसे से बढ़कर इक्यासी रुपए बीस पैसे हो गए हैं। उसके साथ साथ अगर हम यहाँ पर बात करें तो cng आज की डेट में सिर्फ प्राइवेट व्हीकल्स में नहीं, ये कमर्शियल व्हीकल्स में भी बहुत ज्यादा यूज होता है, बसेस वगैरह में यूज होता है, ट्रक्स में भी यूज होता है और छोटे व्हीकल जो कि ट्रांसपोर्ट के लिए यूज होते हैं उसमें भी cng इंस्टॉल होता है। तो यहाँ पर इसका जो इम्पैक्ट है वो सारे सेक्टर्स में पड़ता है, वो आपके ट्रांसपोर्टेशन और डेली कमोडिटीज में भी इम्पैक्ट आपको देखने को कहीं ना कहीं मिल जाता है। अगर हम इस साल की बात करें तो यूनियन गवर्नमेंट ने एक नया गैस प्राइसिंग फॉर्मूले के हिसाब से कैप और सीलिंग price को कट करने के लिए cng और पाइपिंग गैस में रिडक्शन किया था दस परसेंट का, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले cng और पीएनजी के प्राइसेस में अस्सी परसेंट तक का इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला था पिछले साल, क्योंकि ग्लोबल एनर्जी प्राइसेस जो है वो इंक्रीज हो रहे थे। डेली कमोडिटीज के साथ साथ आपको कहां पर फर्क देखने को मिलेगा, जो कैब सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जो cng कैब चलती हैं, ओला और उबर, उनके भी प्राइसेस इंक्रीज होंगे, क्योंकि cng जब इंक्रीज होगी तो उसके हिसाब से उस पर भी एक डायरेक्ट इंपैक्ट जो है वो पड़ेगा, जिसकी वजह से कैब राइड जो है वो आपकी महंगी हो जाएंगी। जो पैसेंजर्स कैब्स पर डिपेंड है अपनी डेली राइडिंग के लिए या फिर राइड शेयरिंग सर्विसेज को यूज करते हैं, तो वहां पर उनको एक इंक्रीमेंट इन प्राइसेस में देखने को मिल सकता है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो CNG बेस्ड ऑटो रिक्शा होते हैं वहां पर भी आपके price hike हो सकते हैं और कहीं ना कहीं एक पूरा का पूरा इकोसिस्टम कहीं ना कहीं हिल जाता है और एक इन्फ्लेशन की चपेट में आ जाता है जब भी इस तरीके का कोई मूव होता है। आपके इसके बारे में क्या कमेंट्स हैं, क्या व्यूज हैं, जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। I know this is not a good news but every news has got to be shared. So thank you so much for watching this video. Please do mention your feedback on this in the comment section. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe दोस्तों।